लखनों में CM योगी आदितिनाथ और केंद्री मंत्री नितिन गडगरी ने कुक्रेल नाले का निरिक्षण किया निरिक्षण के बाद CM योगी ने कहा कि गंगा सफाई अभ्यान में कई नई तकनीके अपनाई गई हैं जिसके तहट कुक्रेल नाले पर तीन MLD क्षमता का सीवरेज शोधन सैयंत्र जियो ट्यूब तकनीक पर काम करेगा या बड़े महानगर हैं उनके सिवर को STP लगा करके सुद्धिकरण का कारे करना STP में कैपिटल कॉस्ट बहुत ज्यादा है दूसरा उसका जो रिकरिंग खर्चा है वह काफी ज्यादा है इसलिए हम लोगोंने अन्य तकनीकों का प्योग किया है या एक मॉडिलर विदी है इसके माध्यम से आपने देखा होगा वहीं केंद्री मंत्री नितिन गडगरी ने दावा किया कि गंगा को निर्मल बनाने के लिए हर संभव प्रयास किया जाएगा और यूपी में करीब 15 हजार करोड रुपई का निवेश किया जाएगा अब हमने यह किया है कि जो ट्रिबूटरी जैसे यमोना पर 34 अब अब हमने यह थे किया कि छोटी मोटी सब नाले जितने भी गंगा में मिलते हैं उन सब में काम करेंगे अब यह हमको काफे नए डिप्यार भी यूपी सरकार ने त्यार करके दिये हैं उसको त्यार करें है हम एक भी नाला ने छोड़ेंगे और एक भी नजिरी चोड़ेंगे हमारा जो पहला 22,000 करोड का जो प्लान था अब 28,000-30,000 करोड तक गया है और हम इसको आग भी पैसे लगते तो भी पूरी गंगा निरमल करना हमारा उदिश्ट है इसमें करीब 260-280 प्रोजेक्ट अभी हमारे पास है गौर तलब है कि निरिक्षर के दोरान सीम योगी के सा स्वामी चिन में महाराज भी मौजूद रहे पंजाब केसरी टीवी के लिए लखनव से अनिल स्वैनी की रिपोर्ट